Hello everyone, welcome back to this channel. आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ class 1 और class 2 के बच्चों के लिए english grammar में बच्चों को is am are कैसे समझाया जाता है और कैसे आप वर्कशीट के साथ समझा सकते हैं ये शेयर करने जा रही हूँ। अगर आपके बच्चे class 1 या class 2 में हैं तो इस वीडियो को पूरा एंड तक देखें। वीडियो अगर आपको अच्छा लगे, हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करके वीडियो अदर पेरेंट्स के साथ शेयर जरूर करें। तो बच्चे जब class 1 में या class 2 में होते हैं तो बच्चों को english grammar में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ाया जाता है जो कि है is am are, यानी कि is am are बच्चे किस तरह से कहाँ पे यूज करते हैं ये बच्चों को समझाया जाता है। तो बच्चों को अगर आप समझा रहे हैं पहली बार is am are तो आपको इस तरह से एक चार्ट बना के देना है और उसके बाद बच्चों को समझाना है जिससे कि बच्चों को वो समझने में ज़्यादा आसानी हो। जैसे कि इज हम कब यूज़ करते हैं तो इज हम इन सारी चीज़ों के साथ यूज़ करते हैं, यानी कि ये सब्जेक्ट्स हो गए तो इन सब्जेक्ट्स के साथ हमेशा हम इसका यूज़ करते हैं। जैसे ही जब भी देखेगा किसी भी सेंटेंस में तो ही के साथ हमें क्या यूज़ करना है, इज, यानी कि he is. उसी तरह शी के साथ इज का यूज़ होता है, इट के साथ भी इज का यूज़ होता है। उसी के साथ this, that या किसी सिंगुलर नाउन के बारे में जब बात हो रही हो, यानी सिंगुलर यानी कि किसी एक सिंगल प्लेस, पर्सन, एनिमल या थिंग के बारे में अगर बात हो रही हो तो हम वहाँ पे इसका यूज़ करते हैं। सेम वे अब बच्चों को आप बताएं कि आर का यूज़ कब करते हैं, तो जैसे इस हम सिंगुलर चीज़ों के लिए करते हैं, आर हम प्लूरल चीज़ों के लिए करते हैं। जैसे कि आर हम कब यूज़ करते हैं, जब हम यू का यूज़ करते हैं, you are. उसी तरह से वी, वी के साथ हमेशा आर का यूज होता है। सेम वे प्लूरल नाउन यानी कि कोई भी एक से ज़्यादा नाउन हो, चाहे वो पर्सन, प्लेस, एनिमल या थिंग है जो एक से ज़्यादा के बारे में बात कर रहे हैं, तब हम आर का यूज करते हैं। Same way they, these, those के साथ भी हम आर का यूज करते हैं। और एक और है एम। एम बहुत ही इजी है। एम बच्चों को बताना है कि जब भी हम आई यूज़ करते हैं तो आई के साथ हमेशा हम एम का यूज़ करते हैं। बहुत ही सिंपल कॉन्सेप्ट है। आप बच्चों को इस तरह से चार्ट देंगे तो बच्चे काफ़ी आसानी से इस कॉन्सेप्ट को समझ पाएंगे। एक बार बच्चों को आप ये समझा दें तो आप उन्हें डिफरेंट वर्कशीट के साथ इस कॉन्सेप्ट को और अच्छे से क्लियर कर सकते हैं। चलिए देख लेते हैं कौन कौन सी वर्कशीट्स हैं। Here is the first worksheet, fill in the blanks using words from the box. यहाँ पे बच्चों को फिल इन the blanks दिया गया है, जिसमें बच्चों को इस वर्ड बॉक्स में कुछ वर्ड्स दिए गए हैं। इन वर्ड बॉक्स के जो वर्ड्स हैं इनकी मदद से बच्चों को इन ब्लैंक्स को फिल करना है। तो अगर एक बार आप बच्चों को चार्ट समझा दें तो आप इस तरह की वर्कशीट दे सकते हैं जिससे कि बच्चों को जो कॉन्सेप्ट है is am are का वो और अच्छे से क्लियर हो पाए। जैसे देखिए यहाँ पे गीता है, तो गीता जो वर्ड है ये सिंगुलर है या प्लूरल बच्चों से आप पूछ सकते हैं। तो गीता क्या है, एक लड़की के बारे में बात हो रही है, एक लड़की का नाम है, तो ये सिंगुलर नाउन है। और जब भी हम सिंगुलर नाउन की बात करते हैं तो हमेशा हम क्या यूज करते हैं, इज का, यानी कि बच्चों को इसे कट कर देना है और आप इन्हें बोल सकते हैं गीता को इसके कॉलम में लिखना है। अब यहाँ पे नेक्स्ट है यू, तो यू क्या है, you plural है, यानी कि you pronoun है जो हमेशा हम किसके साथ यूज करते हैं, आर के साथ। तो बच्चों को आपको बोलना है कि आर के स्पेस में यू लिख देना है, तो यू यहाँ लिख देंगे और यू को कट कर देना है। सेम वे नेक्स्ट है गोट्स। अब यहाँ पे गोट नहीं बोला गया है, एक बकरी की बात नहीं की जा रही, गोट्स यानी कि एक से ज्यादा बकरी हैं, यानी कि प्लूरल है। जब भी प्लूरल नाउन की बात हो तो हम क्या यूज करते हैं, आर का, तो हमें आर की जगह पे प्लूरल नाउन लिखना है जो कि है गोट्स, तो यहाँ लिख देंगे गोट्स are इस तरह से, और गोट्स को कट कर देना है।
सेम वे नेक्स्ट है वी, तो we again plural है, यानी कि एक से ज़्यादा पर्सन के बारे में बात हो रही है, तो वी को कट करेंगे और इसे हम कहाँ लिखेंगे, आर में, क्योंकि वी के साथ हमेशा हम आर का यूज करते हैं, तो we are हो जाएगा इस तरह से। उसी तरह से नेक्स्ट है रोहित। अब रोहित क्या है, एक लड़के का नाम है और यहाँ पे सिर्फ एक पर्सन की, यानी कि सिंगुलर नाउन है रोहित, एक पर्सन का नेम है, बात की जा रही है, तो ये कहाँ जाएगा, इज में, क्योंकि रोहित सिंगुलर नाउन है, इसीलिए इस, इसे लिखेंगे Rohit is. Same way next है स्नेहा। अगेन स्नेहा एक लड़की का नाम है, एक पर्सन की बात की जा रही है, तो स्नेहा को कट करना है और इज वाले कॉलम में लिखने के लिए बोलना है। नेक्स्ट है it. It हम तब यूज़ करते हैं जब हम प्लेस या फिर एनिमल की बात की जाए जिसमें सिर्फ हम सिंगल एनिमल यानी कि सिंगुलर नाउन की बात की जाए तो हम इट का यूज़ करते हैं। तो इट हमेशा हम इज के साथ यूज़ करते हैं, तो हम इट को इज के जगह पे लिख देंगे और इसे कट कर देना है। नेक्स्ट है आई। अब आई बहुत ईजी है, जब भी हम बच्चों को आई देखना है तो आई हमेशा किसके साथ जाता है, एम के साथ, तो यहाँ लिख देंगे आई, I am और इसे कट कर देना है। नेक्स्ट है ही, तो ही भी हमेशा इसके साथ हम यूज करते हैं, he is, और इसे कट कर देंगे। नेक्स्ट है she, she again हम किसके साथ यूज करते हैं, इसके साथ, तो हम इसके कॉलम में लिख देंगे। नेक्स्ट है बॉक्स। बॉक्स क्या है, यहाँ पे सिंगल बॉक्स है, सिंगुलर नाउन है, थिंग है, तो इसे हम कट करेंगे और इसे हम लिखेंगे बॉक्स। सेम वे नेक्स्ट है दे। दे हम कब यूज करते हैं, जब भी दे, दे के साथ हम क्या यूज करते हैं, दे के साथ हमेशा हम, दे के साथ हमेशा हम आर का यूज करते हैं, तो हम यहाँ लिख देंगे आर के कॉलम में दे। सेम वे नेक्स्ट है this. This के साथ हमेशा हम इसका यूज करते हैं, तो हम यहाँ लिख देंगे दिस। तो इस तरह से बच्चों को आप इस तरह से फिलिंग द ब्लैंक्स देते हुए, कुछ वर्ड्स देते हुए बच्चों को कॉन्सेप्ट दे सकते हैं, जिससे कि बच्चों का is am are का कॉन्सेप्ट और अच्छे से क्लियर हो पाए और बच्चे इसे समझ पाए। तो इस तरह से आप वर्कशीट देते हुए प्रैक्टिस जरूर कराएं। Now here is the next worksheet, colour the correct choice. यहाँ पे बच्चों को कुछ सेंटेंसेस दिए गए हैं और बच्चों को कुछ चॉइस दिए गए हैं is am are से रिलेटेड। बच्चों को सेंटेंस को पढ़ना है और उस सेंटेंस के बेसिस पे is am are में से कौन सा वर्ड हम सेलेक्ट करेंगे उसे बच्चे को कलर करना है। जैसे देखिए यहाँ पे पहला है Kiara is am are my best friend. तो यहाँ पे is am are में से हम कौन से वर्ड का ये सिलेक्शन करेंगे इस सेंटेंस के लिए, कायरा my best friend. तो यहाँ पे कायरा एक सिंगुलर नाउन, एक लड़की के बारे में बात कर रहे हैं कि कायरा मेरी बेस्ट फ्रेंड है, तो सिंगुलर नाउन है, इसीलिए हम यहाँ पे क्या यूज करेंगे, कायरा इज। तो बच्चों को इसे इज वाले सर्कल को कलर करने के लिए कहना है। नेक्स्ट है I is am are an honest boy. अब यहाँ पे बच्चों को बहुत सिंपल से देखना है कि आई है तो आई के साथ हमेशा हम एम का यूज करते हैं, तो बच्चों को सिंपली इसे कलर करने के लिए कहना है। नेक्स्ट है Meera and Ali both is am are siblings. यहाँ पे बच्चों को देखना है कि यहाँ पे मीरा की भी बात हो रही है और अली की भी बात हो रही है, दोनों एक से ज्यादा पर्सन है और जब एक से ज्यादा पर्सन की बात हो रही हो, प्लूरल नाउन हो, तो हम यहाँ पे क्या यूज करेंगे, आर का, यानी कि Meera and Ali both are siblings, तो आर को कलर करना है। सेम है नेक्स्ट है the girls is am are about the same age. अब यहाँ पे अगेन प्लूरल नाउन है, गर्ल्स है, गर्ल्स यानी कि एक से ज्यादा लड़कियों की बात की जा रही है, सिंग-, प्लूरल नाउन हो गया, तो यहाँ पे क्या यूज करेंगे, आर का, तो आर को कलर करने के लिए कहना है। नेक्स्ट है today is am are her birthday. यहाँ पे बच्चों को देखना है कि बोला गया है टुडे डैश हर बर्थडे, तो यहाँ पे एक लड़की के बर्थडे के बारे में बात की जा रही है कि आज उसका बर्थडे है, तो यहाँ पे सिंगुलर नाउन के बारे में हर बोला है तो सिंगुलर नाउन के बारे में बात हो रही है, तो यहाँ पे क्या आएगा, टुडे इज, इसको कलर करना है क्योंकि यहाँ पे सिर्फ एक लड़की के बर्थडे के बारे में बात हो रही है। नेक्स्ट है you is am are taller than my dad, तो यहाँ पे you use हुआ है तो यू के साथ हमेशा हम क्या यूज करते हैं, आर का, तो आर को कलर कर देंगे तो बन जाएगा you are taller than my dad. तो इस तरह से बच्चों को, बच्चों को आप चार्ट के थ्रू कॉन्सेप्ट को समझा देंगे is am are का, तो ये जो worksheets हैं ये बच्चों के लिए बहुत आसानी हो जाएगा सॉल्व करना। तो आप इस तरह से बच्चों को प्रैक्टिस जरूर कराएं। Now here is the next worksheet, match the following. अब यहाँ पे बच्चों को मैचिंग की वर्कशीट दी गई है जहाँ पे एक साइड में बच्चों को कुछ वर्ड्स दिए गए हैं और अदर साइड में बच्चों को कुछ वर्ड्स या सेंटेंस दिए गए हैं जिससे बच्चों को is am are के साथ मैच करते हुए एक प्रॉपर सेंटेंस बनाना है। तो ये भी बहुत इंटरेस्टिंग वर्कशीट है। यहाँ पे जैसे पहला लिखा है शी, तो यहाँ पे बच्चों को देखना है कि शी के साथ हमेशा हम क्या यूज करते हैं, इज। सो she is, अब यहाँ पे, यहाँ पे बच्चों को करेक्ट वर्ड के साथ ज्वाइन करना है जिससे कि प्रॉपर सेंटेंस बने, जैसे she is a teacher, तो ये एक सेंटेंस हो गया मीनिंगफुल। उसी तरह से नेक्स्ट है my mother. My mother यानी कि आपकी मदर के बारे में बात हो रही है, यानी कि यहाँ पे भी सिंगुलर पर्सन की बात हो रही है, सिंगुलर नाउन है, तो ये भी इसके साथ जाए। So my mother, my mother को इसके साथ मैच करेंगे, is at home, मेरी माँ घर पर है, इस तरह से। उसी तरह से नेक्स्ट है the boys. अब यहाँ पे बॉयज बोला गया है यानी कि एक से ज्यादा लड़कों की बात हो रही है, सो यहाँ पे क्या यूज होगा, are. So the boys are students, यहाँ पे इससे मैच कर देंगे। नेक्स्ट है आई, आई के साथ हमेशा हम क्या यूज करते हैं, am. So I am 9 year old, इस तरह से मैच करना है। नेक्स्ट है we, again we है तो वी के साथ हमेशा हम क्या यूज करते हैं, आर का। सो वी आर हैप्पी, इसके साथ मैच कर देंगे। नेक्स्ट है this, this के साथ हम हमेशा क्या यूज करते हैं, इसका। So this is an apple, इस तरह से ये एक सेंटेंस हो गया। नेक्स्ट है दोज, तो दोज के साथ एक से ज्यादा जब हम बात करते हैं किसी चीज के तब हम दोज का यूज करते हैं। सो those are plural है तो those are my pens. तो इस तरह से बच्चों को आप मैचिंग की वर्कशीट देते हुए भी बच्चों को is am are का कॉन्सेप्ट क्लियर कर सकते हैं और प्रैक्टिस करा सकते हैं। Now here is the next question, colour the correct words in the bracket. यहाँ पे बच्चों को कुछ सेंटेंसेस दिए गए हैं और हर सेंटेंस के लिए बच्चों को ब्रैकेट में दो ऑप्शंस दिए गए हैं। जो भी वर्ड उस सेंटेंस के साथ करेक्टली फिट होगा बच्चों को उसे कलर करने के लिए कह सकते हैं आप या फिर टिक करने के लिए। जैसे देखिए यहाँ पे पहला है you am are a player, तो यू है तो यू के साथ हमेशा हम क्या यूज करेंगे, आर का। तो बच्चों को आर को कलर करने के लिए या टिक करने के लिए आप कह सकते हैं, तो बन जाएगा you are a player, इस तरह से। नेक्स्ट है दे इज और आर टीचर्स. तो यहाँ पे दे बोला गया है, टीचर्स बोला गया है, यानी एक से ज्यादा पर्सन की बात हो रही है। तो जब एक से ज्यादा यानी कि प्लूरल नाउन हो तो हम क्या यूज करते हैं, आर का। सो दे आर टीचर्स, इस तरह से। नेक्स्ट है mister Gupta is am a principal. यहाँ पे बोला जा रहा है मिस्टर गुप्ता यानी कि एक पर्सन, यानी कि सिंगुलर पर्सन की बात की जा रही है कि मिस्टर गुप्ता एक प्रिंसिपल हैं। तो इधर पे क्या यूज करेंगे हम, मिस्टर गुप्ता इज, तो इसको कलर करना है। नेक्स्ट है it am is a monkey. अब यहाँ पे इट बोला जा रहा है और मंकी है, तो यहाँ पे एक एनिमल की बात की जा रही है, तो एक सिंगुलर नाउन है, तो इसीलिए हम क्या यूज करेंगे, इट के साथ इसका। So it is a monkey. Same way next है she are is a Bengali. तो यहाँ पे क्या यूज करेंगे, शी के साथ हमेशा क्या यूज करते हैं, इसका, she is a Bengali. Same way next है Miss Mary am is a teacher. अब यहाँ पे मिस मैरी बोला गया है, एक सिंगुलर पर्सन की बात की जा रही है, तो हमेशा हम क्या यूज करेंगे, इसका, Miss Mary is a teacher. तो इस तरह की वर्कशीट से भी आप बच्चों को is am are का कॉन्सेप्ट क्लियर करा सकते हैं और प्रैक्टिस करा सकते हैं। Now here is the next question, tick the correct option. यहाँ पे बच्चों को कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं जिसके कुछ ऑप्शंस हैं। क्वेश्चंस को पढ़ते हुए बच्चों को दिए गए ऑप्शन में से सही आंसर को सेलेक्ट करना है, उसे टिक करना है। जैसे देखिए यहाँ पे पहला है we use are when we talk about zero person, one person और मोर देन वन पर्सन। हम आर का यूज तब करते हैं जब हम किसके बारे में बात करते हैं, जब हम आर तब यूज करते हैं जब हम एक से ज्यादा पर्सन के बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन सी करेक्ट है, तो इसे टिक कर देना है। नेक्स्ट है we use is when we talk about, हम इसका यूज तब करते हैं जब हम किसके बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में है वन पर्सन, ऑप्शन बी में है टू पर्सन, ऑप्शन सी में है थ्री पर्सन। तो इसका यूज हम तब करते हैं जब हम किसी सिंगल पर्सन के बारे में बात करते हैं, यानी कि one person. So A is the correct answer. Same way next है my books dash on the table but your books dash in your bag. यहाँ पे बच्चों को दो ब्लैंक्स दिए गए हैं जिसके लिए बच्चों को ऑप्शंस हैं। ऑप्शन ए में is am है, ऑप्शन बी में आर आर है, ऑप्शन सी में is are है। तो बच्चों को ब्लैंक्स को फिल करते हुए दिए गए ऑप्शन में से सेलेक्ट करना है। जैसे यहाँ बोला है, पहले हम देखते हैं माई बुक्स। तो माई बुक्स बोला जा रहा है यानी कि मेरी किताबें, किताबें यानी एक से ज्यादा किताबें की बात हो रही है, तो यहाँ पे क्या यूज होगा, आर। तो बच्चों को आप यहाँ पे लिखने के लिए कह सकते हैं my books are on the table but your books. अब तुम्हारे बुक्स यानी कि तुम्हारी किताबें, यानी यहाँ पे भी हम बुक्स बोल रहे हैं, एक से ज्यादा किताबें की बात कर रहे हैं तुम्हारी, तो यहाँ पे भी क्या यूज करेंगे, आर। तो यहाँ लिख देंगे आर। तो इसलिए सेकेंड ऑप्शन करेक्ट होगा, बी ऑप्शन आर आर।
सो बी को टिक करना है। तो इस तरह से भी बच्चों को आप ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस देते हुए बच्चों को is am are की प्रैक्टिस करा सकते हैं। That's all for today's videos friends. I hope कि आपके बच्चों के लिए ये is am are topic से रिलेटेड वर्कशीट हेल्पफुल रहा होगा। अगर आप इस तरह से बच्चों को समझाएंगे, बच्चे काफी आसानी से इस कॉन्सेप्ट को समझ पाएंगे। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो, बच्चों के लिए हेल्पफुल लगा हो, तो प्लीज वीडियो को लाइक करें। चैनल पे अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वर्कशीट के साथ, तब तक के लिए take care and bye bye.